हेलो एवरीवन, मैं नंदिनी सिंह इस BHU पाठशाला में ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू आप सभी को ज्योग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स और पॉइंट्स को क्लियर करने आई हूँ। एक्सप्लेन करने से पहले, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को ये बताना चाहती हूँ, सबसे पहली बात, आप हमारे प्रीमियम कोर्सेज़ को भी ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी की तैयारी के लिए, BHU की तैयारी के लिए, एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर के थ्रू। दूसरी बात ये, वीडियो को आप एंड तक देखेंगे बिना स्किप किए, क्योंकि मैं लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ करवाऊंगी जो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम पर्पज़ के लिए। तीसरी बात ये कि मैं, मेरा कंटेंट जो होगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा, तो टेंशन की कोई बात नहीं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। हमारा टॉपिक है वॉल्केनो एंड their types. मतलब वॉल्केनो से ही हम समझ जाते हैं कि ज्वालामुखी, ज्वालामुखी और उनके प्रकार के बारे में हम पढ़ेंगे। वॉल्केनो आप जानते होंगे कि एंडोगेमिक फोर्स है जो डायरेक्ट हमारे अर्थ के इंटीरियर के बारे में बताता है कि इंटीरियर से क्या-क्या चीज़ें हैं, क्रस्ट, मेंटल, ये सब के बारे में भी हम डिस्कस आगे करेंगे। So let's start. सबसे पहला पॉइंट हमारा है, a volcano is a vent or a fissure in earth crust through which lava, ash, rocks and gases erupt. A volcano is a vent. तो इसका यहाँ पे ये मतलब है कि जो वॉल्केनो है उसका वेंट मीन्स एक क्रेटर। आगे मैं एक फिगर दिखाऊंगी जिससे आप समझ जाएंगे डेफिनेशन को, जिससे अर्थ के क्रस्ट से, अर्थ का क्रस्ट आप जानते होंगे पहले क्रस्ट आता है अर्थ का, फिर मेंटल आता है, ठीक है, वहाँ से हमारा मैग्मा जो होता है वहाँ से निकलता है, जहाँ से through which lava, ash, rock and gases erupt. जो वेंट होता है उस वेंट के मुंह से लावा, लावा निकलता है, ऐश मतलब राखें निकलती हैं, रॉक निकलते हैं, रॉक कुछ वॉल्केनिक बॉम्ब टाइप में, और गैसेस इरप्ट होते हैं। गैस मतलब आपके गैस हो सकते हैं सी ओ टू हो गए, हाइड्रोजन हो गए, ये सब गैस इरप्ट होते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, an active volcano is a volcano that has erupted in the recent past. Active volcano का मतलब यहाँ पे ये है कि ये वॉल्केनो जो होते हैं समय समय पे मतलब इरप्ट होते हैं, फटते रहते हैं, आ, पहले भी फट चुके रहते हैं पास्ट में भी, और रिसेंट जल्द में फ़िलहाल में भी फट सकते हैं। एक्टिव वॉल्केनो उन्हें कहते हैं। थर्ड पॉइंट ये है कि the mantle contains a weaker zone known as asthenosphere. Asthenosphere जो होता है, ये जो यहाँ पे लिखा है एस्थेनोस्फीयर, ये हमारे अपर मेंटल में पाया जाता है अर्थ में। पहले क्रस्ट हुआ फिर मेंटल हुआ। इसके वीकर सेक्शन से क्या निकलता है, मोल्टन मैग्मा निकलता है हमारा।
ठीक है, यहाँ पे फोर्थ पॉइंट में यही कहा है कि magma is a material present in the asthenosphere. Asthenosphere में क्या हमारा प्रेजेंट होता है, मैग्मा प्रेजेंट होता है। एस्थेनोस्फीयर क्या होता है, बहुत वीक, वीकर सेक्शन जो होता है, वीकर जोन होता है जो उसका मेंटल का, जो अपर मेंटल होता है, अर्थ क्रस्ट के अपर मेंटल पे पाया जाता है, उस, उसमें एस्थेनोस्फीयर में क्या हमारा होता है, मैग्मा पाया जाता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट हम देखते हैं, देखिए यहाँ पे फिगर दिया हुआ है, यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हैं, यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हैं कि ये देखिए, ये, ये होता है, ये हमारा वेंट होता है, ये जो होता है ये वेंट होता है, ये कप लाइक शेप जिसको कहते हैं वो क्रेटर होता है वेंट। देखिए ये मुंह जो बाहर के हिस्से, फटने के हिस्से को कहते हैं वेंट कहते हैं। ये हमारा मैग्मा हुआ, ठीक है, मैग्मा होता है ये। फिर जो ये, जो ये निकल के बाहर आता है इरप्ट होने के बाद, ये जो कहलाता है ये हमारा लावा कहलाता है। लावा और मैग्मा के अंदर डिफरेंस यही होता है कि जो लावा जो होता है वो इरप्ट फटने के बाद, वो ज्वालामुखी फटने के बाद जो चीज़ें निकल के बाहर आती हैं कंकड़ के रूप में, उसे हम कहते हैं लावा। ठीक है, मीन्स वो लिक्विड फॉर्म में होता है, सॉरी रॉक के फॉर्म नहीं, लिक्विड फॉर्म में होता है। और ये जो मैग्मा होता है ये हमारा एस्थेनोस्फीयर में पाया जाता है। ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे इसे। तो चलिए हम अपने लास्ट पॉइंट को समझते हैं। हमारा लास्ट पॉइंट है material that flows to or reach the ground comprises lava flows, volcanic berm, pyroclastic debris, dust, ash, sorry dust, ash and gases. These gases may be sulfur compounds, nitrogen compounds and trace amount of argon, hydrogen, chlorine. तो यहाँ पे यही कह रहा है कि जो मटेरियल जो निकल के मैग्मा से जो बाहर, मतलब वॉल्केनो से जो बाहर चीज़ें इरप्ट होके आती हैं, वो, वो सबसे पहली चीज़ें क्या होती हैं, हमारा लावा जो है, यहाँ पे मैं बताई हूँ कि ये जो लावा निकल के आता है ये लावा कहलाता है हमारा, जो लिक्विड फॉर्म में होता है। ठीक है, वॉल्केनिक बॉम्ब जो होता है वो वॉल्केनिक बॉम्ब जो है बहुत छोटे मीन्स एक बॉम्ब के शेप में, मीन्स आग के गोले जो होते हैं उनको कहा जाता है, वो बाहर आके फटते नहीं हैं, आग के गोलों को कहा जाता है वॉल्केनिक बॉम्ब। पायरोक्लास्टिक डेब्रीज जो होते हैं, पायरोक्लास्टिक जो होते हैं वो पीस मटर के साइज़ का, मतलब चना देखे होंगे, चना मटर, उनके साइज़ की जो कंकड़ पत्थर होते होंगे जो निकल के बाहर आते हैं इरप्ट होते टाइम धुएं के साथ, राख के साथ, उसको कहते हैं पायरोक्लास्टिक डेब्रीज। ये कुछ गैस जो यहाँ पे लाइन पे लिखा होगा, these gas may gas may be sulphur come sulphur compound हुआ, नाइट्रोजन कंपाउंड हुआ, trace amount of argon, hydrogen, chlorine पाया जाता है, नाइट्रोजन भी पाया जाता है, वाटर वेपर भी पाया जाता है। उसी को यहाँ पे हिंदी में लिखा है, सामग्री जो प्रवाह प्रवाहित होती है या ज़मीन तक पहुँचती है उसमें लावा प्रवाह, ज्वालामुखी बम हुआ आपका, पायरोक्लास्टिक मलबा हुआ, धूल हुआ, राख हुआ, गैस शामिल हैं। गैस, सल्फर यौगिक, नाइट्रोजन यौगिक और आर्गेनिक हाइड्रोजन और क्लोरीन की मात्रा का पता लगा सकती है। हिंदी में ये कहा गया है, मतलब इस डेफिनेशन का मतलब हिंदी में इसको यहाँ पे मैं समझाई हूँ। Next point, different stages of volcanoes. Volcanoes के कितने टाइप हो सकते हैं, स्टेज भी क्या होते हैं। सबसे पहला पहले स्टेज देखते हैं वॉल्केनो के क्या होते हैं। They tend to be conical although there are variety of forms depending upon, मतलब हालाँकि इसके इस, इसके कई प्रकार होते हैं, लेकिन किस चीज़ पे ये निर्भर करता है वो हम देखेंगे यहाँ पे, किस चीज़ पे। सबसे पहला the nature of the material erupted, जो सामग्री जो मतलब प्राकृतिक रूप से जो बाहर निकलते हैं उनको देखा जा सकता है। द टाइप ऑफ इरप्शन, किस किस टाइप का ये विस्फोट कर सकता है। The amount of change since the eruption, क्या क्या बदलाव आ सकते हैं, परिवर्तन आ सकते हैं जब इरप्ट ये विस्फोट करेगा तो उसकी मात्रा क्या होगी। ठीक है, अपना नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं, volcanoes are categorised into three main categories. ज्वालामुखी को तीन मुख्य की श्रेणियों में, मतलब श्रेणी में इसको अलग अलग किया गया है। सबसे पहला जो है वो है एक्टिव वॉल्केनो। तो एक्टिव वॉल्केनो क्या होता है, और volcano will be classified as an active volcano if an if at the present time it is accepted to expected to erupt और इज़ इरप्टिंग ऑलरेडी। तो एक्टिव वॉल्केनो का मतलब यही होता है कि ये वॉल्केनो को ऐसे बताया गया है, इनकी कैटेगरी होती, इनको कैटेगराइज किया जाता है इनकी कैरेक्टरिस्टिक के थ्रू कि ये कैसे होते हैं, या प्रेजेंट टाइम में ये ऐसा एक्सपेक्ट किया जाता है, संभावना होता है कि ये फट सकते हैं या पहले ये ऑलरेडी विस्फोट इनका हो चुका होता है। उसी को मैंने यहाँ पे हिंदी में भी समझाया हुआ है, आप देख सकते हैं। फिर सेकंड टाइप जो है वो है डॉर डॉर्मेंट वॉल्केनोज। इसका मतलब होता है कि the classification of volcanoes which is called dormant Would be a volcano that is not erupting और predicted to erupt in the near future. या ये तो पहले डॉर्मेंट वॉल्केनोज ये होता है कि या पहले ये दस साल पहले या फट चुके होंगे, विस्फोट हो चुके होंगे, या आने वाले फ्यूचर में ये कभी भी, मतलब कभी भी नहीं, मतलब आने वाले फ्यूचर में ये प्रिडिक्शन लगाई जाती है, अनुमान लगाया जाता है कि ये फट सकते हैं। इसको सुप्त सुषुप्त ज्वालामुखी कहा जाता है डॉर्मेंट वॉल्केनोज को। एक्सटेंट वॉल्केनोज यानी डेड वॉल्केनोज जो कभी फटते ही नहीं हो। एन एक्सटेंट वॉल्केनो जो थर्ड टाइप है वो ये कहता है कि an extinct volcano is a volcano that no one expects will ever have another eruption. मतलब इसका कोई टाइम या कुछ भी नहीं है, इसको डेड वॉल्केनो कह सकते हैं, या ये कभी फटा ना हो, या बहुत कई साल, कई सौ साल फट भी चुका हो, जो अब जाके ठंडा हो चुका हो, जो मतलब अब फट भी नहीं सकता है, मतलब अब फटेगा नहीं। तो इस फिगर में यही समझाया है कि ये, इस फिगर को अगर आप देखेंगे तो इसमें यही दिखाया है कि ये जो धुआँ है इसको ऐश, इसके मतलब क्लाउड हो गया, ऐश मतलब राख हो गए। फिर सेकेंडरी वेंट जो होता है वॉल्केनो के अंदर कई वेंट हो सकते हैं। ये पहला वेंट जो होता है, जो क्रेटर, जो ऐसे क्रेटर जो होता है ये कप लाइक शेप होता है ये, और इसका पहला वेंट हुआ, सेकेंडरी वेंट, पहला वेंट ये होता है, सेकेंडरी वेंट इधर से हुआ, तीसरा वेंट इधर हुआ। ये मैग्मा चैम्बर आप देख ही रहे हैं, ठीक है। अब आता है कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ जो बेसिकली बहुत ज़रूरी है एग्ज़ाम के लिए हमारे। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन जो है वो है what is the cup shaped face of a volcano called. मतलब ज्वालामुखी के कप आकार के मुख्य को क्या कहते हैं, ठीक है। जो सबसे पहला ये जो ये है हमारा वॉल्केनो, इधर ये जो ये कप लाइक शेप होता है, ये इसको क्या कहते हैं। सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला option A point of origin, उद्गम केंद्र, बी एपिसेंटर, अधिक केंद्र, C crater, D none of these, या मतलब इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा हमारा सी क्रेटर। क्रेटर जो कप लाइक शेप जो होता है, जो कप के आकार जिसका मुख होता है, उसको हम क्या कहते हैं, क्रेटर। इसका राइट आंसर है सी क्रेटर, आंसर सही होगा। सेकंड क्वेश्चन हमारा, an earthquake measuring instrument is called. भूकंप की तीव्रता मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं। तो पहला ऑप्शन है हमारा A indograph, B pantograph, C barometer, D seismograph. तो यहाँ पे बताया है, तो इसका करेक्ट आंसर ये तो सब जानते होंगे कि क्या होता है, अर्थक्वेक को, अर्थक्वेक की मेजरमेंट नापने वाली कौन से यंत्र होता है, वो है डी हमारा राइट ऑप्शन सिस्मोग्राफ, जिससे हम पता कर सकते हैं कि कौन सा क्षेत्र प्रभावित हो सकता है अर्थक्वेक से, उसकी तीव्रता को देख सकते हैं, उसकी लहर को देख सकते हैं हम, ठीक है। Question number third, a volcano that has not erupted for a long time but can be active any time is called.
ऐसा ज्वालामुखी जिसका लंबे समय से उद्धार नहीं हुआ है लेकिन कभी भी सक्रिय हो सकता है या क्या कहलाता है? तो पहला ऑप्शन है डेड वॉल्केनो, मृत ज्वालामुखी, बी डॉर्मेंट वॉल्केनो, सुषुप्त ज्वालामुखी, सी एक्टिव वॉल्केनो, सक्रिय ज्वालामुखी, डी नन ऑफ these या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है बी डॉर्मेंट वॉल्केनो, मतलब सुषुप्त ज्वालामुखी। सुषुप्त ज्वालामुखी का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है जो जापान में पाया जाता है, वो जो है फिजियो फ्यूजियामा। फ्यूजियामा जो है वो हमारा क्या है, डॉर्मेंट वॉल्केनो है। और नारकोंडम भी है। तो जापान का सबसे फेमस एग्जाम्पल के रूप में आप याद कर सकते हैं फ्यूजी फ्यूजियामा जो है वो फेमस है, डॉर्मेंट वॉल्केनो के वॉल्केनो का एग्जाम्पल है ये, याद रख सकते हैं आप। एग्जाम में पूछ सकता है कि जापान का कौन सा ऐसा डॉर्म डॉर्मेंट वॉल्केनो है, तो वो है Fujiyama. Next question number four, which of the following does not occur occur in a volcano. ज्वालामुखी में निम्न से कौन सी नहीं होती है, मतलब क्या नहीं पाया जाता है? Option A oxygen, B water vapour जल वाष्प, सी हाइड्रोजन, डी नाइट्रोजन। तो इसका करेक्ट आंसर वो है वो है ए, ऑक्सीजन नहीं पाया जाता है, बल्कि वाटर वेपर, जल वाष्प, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और सी ओ टू भी पाया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है, लेकिन ऑक्सीजन जो क्या है वॉल्केनो में नहीं पाया जाता। इसको याद रखने के लिए ये हो सकता है कि वॉल्केनो जो होता है उससे इरप्शन होता है, मीन्स बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स, मतलब बहुत फटने के चक्कर में बहुत अर्थ पे दिक्कत आती हैं। और ऑक्सीजन जो है वो क्या हमारा वो एक हमें ऑक्सीजन जो है वो एयर हमें क्या देता है, मीन्स लाइफ प्रदान करता है ऑक्सीजन जो होता है हमारा like. Question number fifth, which is the most volcanic region in the world. विश्व का सबसे अधिक ज्वालामुखी वाला क्षेत्र कौन सा है? ऑप्शन ए है अराउंड द अरेबियन सी, अरब सागर के आसपास, B around the Pacific Ocean, प्रशांत महासागर के आसपास, C around the Antarctica, Antarctica के आसपास, और डी नन ऑफ these या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा B around the Pacific Ocean. Pacific Ocean जो है कम से कम इधर 63% वॉल्केनिक इरप्शन होता है 100 में से टोटल। तो इसको कहा जाता है, इसको ये जो अराउंड द पैसिफिक ओशन के अराउंड जो वॉल्केनिक इरप्शन होता है इसको हम कहते हैं रिंग ऑफ फायर, मतलब इस नाम से फेमस है, रिंग ऑफ फायर के नाम से फेमस है। ठीक है। Question number six, Fujiyama is the volcano of which country. Fujiyama किस देश का ज्वालामुखी है? अभी मैंने बताया है कि किस देश का है। चलिए देखते हैं ऑप्शन।
ऑप्शन ए है Italy, B Iran, C Philippines, D Japan. तो मैंने बताया ही है कि डी जापान का है। ये डॉर्मेंट एक तरह से किसका एग्जांपल है? डॉर्मेंट वॉल्केनो का। Question number seven, who is called the safety valve of nature? प्राकृ-, प्रकृति का सुरक्षा वॉल्व किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए साइक्लोन चक्रवात, बी अर्थक्वेक भूकंप, सी सुनामी, डी वॉल्केनो ज्वालामुखी। तो इसका राइट आंसर जो है वॉल्केनो होगा, क्योंकि इसलिए मैग्मा जो है अर्थ के अंदर पाया जाता है, जिसकी वजह से हीट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है अर्थ के अंदर। अगर वो बाहर नहीं निकलेगा, हीट इरप्ट नहीं होगा लावा मैग्मा के थ्रू, तो वो उसका टेम्परेचर जो है अर्थ का बहुत बढ़ते जाएगा, जिसकी वजह से हम लोग गर्मी मतलब हर चीज़ को हम लोग झेल सकते हैं, प्रॉब्लम्स को। क्वेश्चन नंबर एट, तो इस मतलब सेवन्थ का राइट आंसर है वो है volcano. Question number eight, what is a volcano that what is a volcano that never erupted? जिस ज्वालामुखी में कभी उद्गार नहीं हुआ उस ज्वालामुखी को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए एक्टिव वॉल्केनो सक्रिय ज्वालामुखी, बी डॉर्मेंट वॉल्केनो सुषुप्त ज्वालामुखी, सी डेड वॉल्केनो मृत ज्वालामुखी और डी नन ऑफ दी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा correct dead volcano. Dead volcano क्या है? अ, ये कभी भी नहीं, मतलब जैसे ए, ए, जो ऑप्शन एक्सटिंक्ट वॉल्केनो जिसको कहते हैं वही डेड, डेड वॉल्केनो कहलाता है। इसका बेस्ट एग्जांपल जो होगा वो ये है, इसका करेक्ट आंसर जो है वो है डेड वॉल्केनो, सॉरी इसका करेक्ट आंसर जो है, एक मिनट, इसका करेक्ट आंसर जो है वो है डेड वॉल्केनो, जो कभी भी इरप्ट नहीं हुआ हो। इसका बेस्ट एग्जांपल जो है, जो हाई वर्ल्ड के मतलब हाईएस्ट पीक पे सिचुएटेड है वर्ल्ड में, एकांकागुआ, एकांकागुआ जो है, Aconcagua, I think spelling wrong हो सकती है, आप चेक कर लेना। ये, ये डेड वॉल्केनो में पाया जाता है, मतलब इसका बेस्ट एग्जांपल ये आप याद कर सकते हैं डेड वॉल्केनो का, एकांकागुआ। ये इसका जो हाइट है वो है six thousand nine hundred sixty metre, ठीक है। फिर question number nine, what are the pieces of solid rocks coming out of a volcano? ज्वालामुखी से निकलने वाले ठोस चट्टानों, चट्टानों के टुकड़ों को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन देखते हैं। ए ऑप्शन है पायरोक्लास्ट, बी काल्डेरा, सी प्यू प्यूमिस, डी लैपली। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो है वो है ए पायरोक्लास्टिक। पायरोक्लास्टिक का मतलब मैंने बताया है, पायरोक्लास्टिक जो होता है, पायरोक्लास्ट जो होता है वो एक मटर के दाने के शेप का होता है, उतना छोटा होता है। और जो काल्डेरा जो होता है वो क्रेटर मतलब जो कप लाइक शेप होता है उसका लार्जर फॉर्म को हम काल्डेरा कहते हैं। प्यूमिस जो होता है वो मीन्स जो लावा या कुछ जो होता है निकल के बाहर आता है, या उसकी साइज़ जो उसकी डेंसिटी होती है, जो घनत्व होती है वो वाटर से भी बहुत कम होती है। और लैपली जो होती है वो, सॉरी मैंने गलत बताया, जो लैपली होता है वो मटर के दाने के जैसा होता है, वो उतना छोटा होता है। और पायरोक्लास्टिक जो होता है उधर से हमारे क्या हो, क्या कहलाते हैं, जो इधर क्वेश्चन में दिया है कि जो छोटे छोटे सॉलिड रॉक्स के टुकड़ों को हम लोग कहते हैं पायरोक्लास्टिक, ठीक है। Question number ten, which is the world highest active volcano? विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो ऑप्शन ए जो है वो है माउंट it, it, Etna, B जो है ओजस डेल सलाडो, बी जो है कोटापैक्स, डी जो है फ्यूजियामा। तो वर्ल्ड का, विश्व का सबसे बड़ा सक्रिय एक्टिव वॉल्केनो कौन सा है? वो है हमारा बी ओजस डेल सलाडो। ये कहाँ पाया जाता है? ये अर्जेंटीना और चिली जो है, अर्जेंटीना और चिली जो है उसके बॉर्डर पे ये पाया जाता है। और ये जो है इसका जो हाइट है वो है six thousand eight hundred ninety three metre. आप देख सकते होंगे कि पहले जो था वो कोटापैक्स था, मतलब हाईएस्ट जो पाया जाता था एक्टिव वॉल्केनो, उसका जो हाइट है वो five thousand eight hundred ninety seven metre पाया जाता है। बट अब जो है वो हमारा हो गया है ओजस डेल सलाडो, जो अर्जेंटीना और चिली के बॉर्डर के पास पाया जाता है। Question number twelve, sorry question number eleven, which is the only active volcano in India? Bharat का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो ऑप्शन ए बैरन लैंड, बैरन द्वीप, बी नारकोंडम, सी डियोबेंद और डी नन ऑफ these. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो हमारा है बैरन आइलैंड। बैरन आइलैंड जो है वो इंडिया में वन एंड ओनली जो अंडमान निकोबार के पास जो है ये पाया जाता है, एक्टिव वोल्केनो उधर पाया जाता है। और अंडमान और निकोबार को उस चैनल मतलब टेन डिग्री चैनल जो है अंडमान और निकोबार को अलग करता है, उस चैनल को क्या कहते हैं? टेन डिग्री चैनल कहते हैं, जैसे आप लोग जानते होंगे। इंडिया में जो एक्टिव वोल्केनो जो एकमात्र पाया जाता है वो है Barren Island.
फिर question number twelve, which continent does not have a single volcano? कौन से महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है? तो ऑप्शन देखते हैं, ए एशिया और बी अंटार्कटिका, सी ऑस्ट्रेलिया और डी नन ऑफ दीज। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो है सी ऑस्ट्रेलिया। इधर एक भी वॉल्केनो जो है नहीं, सिंगल वॉल्केनो नहीं पाए जाते हैं। पहले टोटल कॉन्टिनेंट जो थे वो हमारे सेवन थे, बट मैंने हर जगह एक मतलब बहुत सर्च करके देखा है, टोटल अब कॉन्टिनेंट एट हो गए हैं हमारे। जिलांडिया एक नया आया है, जी लैंडिया जो है, जिलांडिया जो है वो एक नया आया है कॉन्टिनेंट जो साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट में पाया जाता है, ऑस्ट्रेलिया के साउथ ईस्ट मोस्ट साइड पाया जाता है। Question number thirteen, which is the world most active volcano? विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? ए की कीलियो, बी ओजस डेल सलाडो, सी कोटोपैक्स और डी स्ट्रोबोली, स्ट्रोम्बोली, स्ट्रोम्बोलिक। तो इसका करेक्ट आंसर है कीलियो। कीलियो जो है वो मोस्ट एक्टिव वॉल्केनो, मतलब वर्ल्ड में मोस्ट सबसे ज़्यादा एक्टिवनेस इसी वॉल्केनो की होती है। ये हवाई में, हवाई एक जगह है, उधर पाया जाता है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो और हम मेरा एक्सप्लेनेशन और एमसीक्यूज़ काफ़ी आपको अच्छा लगा हो और आपकी होप सो ये मदद करे एग्ज़ाम में। So thank you so much.